क्योंकि उसका हाथ के नीचे आ गया है और आज पुकाद कर रहा है कि प्रभूर आप महान हो आपने सर्व मानाए धारण कियोए हैं सर्व दंक रहे हैं फिर भी आप शान पाव से बैठे हैं प्रसंद मुद्रा में पालतिक के कटाक्ष को देख देख करके मौित हो रहे हैं मैं आपका मानस अभीशे करता हूँ और आगे नामान कहता है सुदावाय युकुद लेख रया विराज मानशी करम महां करपाली शंप देख सिरो जटा लहुप कर्ये बगवान शीपर अम्रत किर्णे बरताने वाला चंद्रमा है उसे आपके अपने मंतक पर दारण किया है वह चंद्रमा जिसे दख्ष ने राख दे दिया था वह चंद्रमा आपकी शरण में आते ही अम्रत में हो गया इसका शाक्षी पूरिमा का चंद्र है जिस रात्री को कहते हैं पूरिमा की रात्री को कि चंद्रमा आकाश शे अम्रत बरताता है और जो उस चांद्री की रात्री में चंद्रमा की केड़नों का आश्वादर करता है उसके जिवन में अम्रत बाव का उदेवने लगता है यहां पूरिमा के चंद्रमा का पूजन कर उस चंद्रमा की किरणों का आश्वादन करें जो अम्रत सुदा बरताने वाली है तो रावन कहता है प्रभू आप महान हो आपके आपने चंद्रमा को धारण किया है और चंद्रमा को ऐसा बरतान दे दिया है कि वह सर्ष्टी में निरंत और निरंत अम्रत मरसाता है और खुर्णिमाकस कि रातरी को वबूरी त्रष्टी को अंगर्ष से अप्लावित करता है उस चंद्रमा की चंद्रमा मनसो जाता। उस चंद्रमा को परमंदनी था है। उस चंद्रमा को आपने एक छोटे से उपग्रे को आपने अपने भाल को धार्म कर लिया है और जब भी नाम आता है तो शूरिय और चंद्रमा का नाम आता है उस चंद्रमा को आपने धार्म कर लिया है आपसे बढ़कर कोई बहान नहीं है मैं आपका अभिशेख करता हूँ वन्दन करता हूँ प्राष्णा होती है तो मन से बहुत भाव किता है तो जो अभिशेख है इसमें भी एक जीवन रख का भाव है कार्णव इसकोट है लेकिन क्या रावण है सेंटेंस कह रहा है पूर्य सेंटेंस बोलूगा तो इस तबा में एकदम बोलनी भाऊंगा लेकिन क्या कह रहे है सब्दों को ध्यान पर सुनना अखाय वसारु मंगला कला कदम्ब मंजरी रश्रवा मादुरी विजम रणे मदू हुरता हुदा क्या आठ्ष है सेव रभू आपकी सहतरी शक्ती कदम्ब ब्रक्ष की मंजरी है और हेशिव आपको शक्ती के साथ एक भौरे के भादी उस कदम्ब ब्रक्ष की मंजरी का रश्रवा करें है उस सिव को मैं नमन करता हूँ मैं अभिशे करता हूँ रोते रोते अभिशे कब आपी कहरें हेशिव आप ऐसे रस देने वाले और आप स्वयम कहां से रस्ट राप करते हैं जैसे कदम बंच की प्रक्ष की मंजरी से एक बहुरा परागपणों को ग्रेंड करता है इसी प्रकार आप भी निरंदर और निरंदर शक्ती के साथ स्रयुक्त होते रहते हैं फिर कहता है प्रभु मेरा हाद शिरा लो और मुझे प्रदान करो शिवेति मंद्र मुचरम सदातु की भवाव्यम पुला हे शिव ये देवादी देव महादेव मैं तो किवल इतना जाजा हूं कि जो इस शिव के मंद्र का उच्चारम करता है वह सदातु की भवाव्यम वह सदेव और सदेव सुपी रहता है इसलिए मुझे शिव इस कष्टने निकालो और मुझे सदा सुपी होने का वर्दान पुदान करता है तो कि हमारे मन पे एक प्रावन के मन में यही प्राशना है रावन आकि गया को केलास प्वावान की पूजा करने गया क्यों यही भावता के जहां शिवा जाएंगे वहां जहां सदा से मिस्थापित रहेंगे वहां सदा सुप कहलेगा हम भी तब प्राणी भी इसलिए तो करने हैं प्राप्त लक्ष्मी जाप्त्यतम प्राप्त लक्ष्मी चिर्काल अजुनगाश्या यही तो प्राण्दा का मारा भावे केशिव हम आपका अभिशेव कर रहेंगे आप हमें सदा सी महेना हमें वर्दार में सदा आपकी क्योंकि हमें चाहिए सुख सदा आपकी होने का वर्दार प्राप्त और इच्छा क्या है अप्राप्त लक्ष्मी प्राप्त लक्ष्मी प्राप्त कोशीश करने पर कि जो प्राप्त नहीं हो सका है मुराप्त और जो प्राप्त हो गया है वंचियल का अंगत धान शंदराष्षail के केर और उसमें से खर्श नहीं हो जो प्राप्त नहीं हुआ है वह प्राप्त होता रहे विद्या प्राप्त नहीं हुए तो वह और प्राप्त होता रहे धन प्राप्त नहीं हुआ है धन प्राप्त होता रहे और वह रिजल रहे ये भगवान मेरे पास धन रिजल रहे मेरे पास ज्यान रिजल रहे मेरे पास क्योंकि आप तो सदा सिव निद्य हैं और जो आपका अभिशे करता है वह सदा सुप को प्राप्त करता है इसलिए ये शिव और आप ऐसे देवें जो कष्टों की मालाएं धारन कियें उसके उपरांग भी आप बंद बंद मुद्करा रहे हैं आप शक्ति के साथ निरंतर और निरंतर सनलंग हो रहें तो मैं शक्ति के साथ आपका जो सयुक्त भाव है उस सिवलिंग का मैं अभिशे करना चाहता हूं कर रहा हूं और आज उसी सिवलिंगा उसी भाव के ताथ कि शिवेती मंत्रमुच्रम सदा सुखी भवाव्यम। कि मैं सदा सदा क्या करूँ सुख को प्राप करूँ। फिर शिवकात क्या रहे। मून जो मंत्र है ओम्त्रेम्मक एजाम है। ये मंत्र है जो वेदो में नहीं आया है। वेदो में केवन मंत्र ओम् प्राउम् जुम् सहव यहीं आया है। बात में यह मंत्र एडवा के ओम्त्रेम्मक एजाम है शुगन्दिनी मुकुष्टि वर्धनम। उर्वा रूप मीव बंदनात इस्त्योर मुक्षिय मामता। आपने भी अभितक अप्षेक किया होगा। ये मंत्र बोदिव किया होगा। थोड़ा विमिचिन करते हैं इसके बारे में समस्っとly है कि वास्तों में अभिशेक किसका है। किस भाव का है अभिशेक। पुष्टि वर्धनम होने के भाव के साथ अभिशेक है। और उसके लिए क्या चायए शक्ति चाह्थ किया। शिव का मतलब है, सव प्लुस इंकार। जब जब शिव के साथ, सव के साथ सत्थी क्योंकि सव का मतलब है, जो समादी युट से हैं, जो कोई मतलब नहीं, वह सव समान है। लेकिन जैसे ही शक्ति जुड़ जाती है वह शिव बज़ जाता है तो जैसे ही शक्ति का मिलन होता है द्वनी आती है नमा शिवाए नमा शिवाए शिवो अहम शिवो अहम शिवो मैं शिवो मैं शिवो उसके पहले शव और शक्ति अलग है। लेकिन जैसे ही सयुक्त रूप होता है, मिलन होता है, तब वह शिव बन जाता है। तब वह त्रेव गेजा मही शुगंदी निंपुश्ची बर्दरां। उर्मारिन बंदनात भृत्योर मुक्षिय मामता है। वह अम्रत प्लान करने वाला हो जाता है। क्योंकि यहाँ शिव है और यहाँ शक्ति है। मूलाधार में शक्ति है। शक्ति का काम प्रोड़क्शन करना है। और वह सक्ति हमारी शक्ति किस प्रकार के कारियों को क्या हम प्रोड़क्ट प्रदान करने हैं। हम क्या बनाने की क्रिया करते हैं हम संतान बनने की क्रिया करते हैं हम सरीर को स्वस्थ रखने की क्रिया करते हैं यह सारी क्रिया है हमारी निरंद्र और निरंद्र हम करते रहें और सक्ति अमें मिट्टी कहां से हैं वोजन से जल से थोड़ा और समझार रजाओ के चोंब कहेंगे कि ये विटामिन की गोले ले लिए ये लेड़ी आप विटामिन 12 ले लेदियाР ये गोली लेजी, इस गोली के अंदर, ये ये मिनरल है, ये गोली में ऐसा है, आपने कुछ दवाइया लेगी, लेकिन क्या वास्तों में केवल बोजन से या केवल कुछ गोलियों से शक्ती का प्रवाब हो सकता है, आपको थोड़ी प्राप्तों हो जाएगी शक्ती, लेकिन वास्तों में सक्टी का प्राफ्त होती है। तीसरा शक्ती का सक्टी बड़ा श्रोथ है जहां शक्ती ऊपर की और होती है। बोजंगे और गोलियों से जो सक्टी मिलती है वह तो आपके संतार के कारियों में खर्च हो जाएगी। तीतरी जो सक्ति होती है जिसे का गया है मन की शक्ति जब मन से सक्ति का प्रवा होने लगता है बोजन आवश्यक है जल आवश्यक है लेकिन तीतरा मुख्य है कि उस मन में आनंद का प्रवा आए वो मन की सक्ति सबसे प्रबल शक्ति कही गई है जब वन की शक्ति जागरत न रूती है तो वह वह उपर की उपर होती है वही शक्ति आनंड भाव बन सकती है केभल बोजन की शक्ति केभल दवाय ओपलिकुकि 되고 गोली की सब्रसक्ति को आनंड प्रसाधिये कर सकती है। सुदा आपको उर्जा जरूर रे लेकि लेकि जिसे कहा गया है आनंद आ देया है वो आनंद केवल और केवल मन की शक्ती से ही प्राप्त होता है इदि मन घष्च में है और शरीर को आप कितना ही बोजन दे दो कितना ही विटामीन देदो प्रसंद नहीं हो सकता है आपके चेरे पर जो लाली माग आई गई है वोपुश्ट आई नहीं सकती है केवल भोजन के मात्यम से नहीं आता कहते हैं कि योगी कई-कई समय तक भोजन नहीं करते हैं लेकिन उनके चेहरे पर जो प्रवामंदर होता है वह प्रवामंदर आकर्षित करता है उनके चेहरे पर उज लगता है वह उज भोजन से नहीं आ सकता है पचास तरह के विंजन करने से नहीं आ सकता है चार रोजी घालों के जो सरीजियरी आविश्यक है उतना ही बहुत है असली आदम को कब आएगा जब हमारा मन प्रफुलिक होगा उस मन के लिए त्रेम्मके जाम है शुगन दिनिंफुष्ची वर्दम बंदना के बंदन से मुक्ति प्राव्द क्या है कि शक्ति के बारे में थोड़ा और मैं समझाता है कि जब सक्ति सिर्षी अलग होती है तो उसे माया का माया का आपके बार बार सुना है ना कि इस अंधार मायावी जाल है कि संतार ये तो माया नगरी है वो उस बात में समझाने के लिए बताए गया कि हम सब माया से प्रवावी जोते हैं ये मेरा ये मेरा ये मेरा ये मैं संग्रे कर लूँ ये मैं तो इसे माया का आपके माया के वश्रीबुत होकर ही संतार के प्राणी सारे काम करते हैं ये इस माया नहीं हो इस संतार में अर्थास्थिका माया के रुप में प्रवाव नहीं हो इसलिए प्राटा में धिया देगी सर्व भुतेशु विष्णु माये की संस्रिता ते जो नमस्तर्षे, नमस्तर्षे, नमस्तर्षे के देदेवी, आप इस संसार में विष्णु की माया सरू इस संसार में विचरण करती हैं आप सक्ती रूपेण हैं, आपको पढ़ान हैं पालिवादी कि सब्सक्राइब की सब्सक्राइब की ओ महारा तो मन का कमल खिलाना है नहीं अभिशेट का मतलब क्या है कि हमारे मन का कमल खिले उसका सिंचन जड़ना है खेर मैं माया के बारे में बता रहा था कोई परस्ता किसी के उपर नहीं कह रहा हूं एक व्यापारी दुकान पर बैठ है और इतने में कोई एक प्रती दोड़ा दोड़ा आया है कि बाउजी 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 आपके घर में हाद याद गई है जल्दी चलिए बाउजी दुकान से उठकर दोड़े जाके दीखा के घर जल्दा ओहो हरे हरे करते जोड़ जोड़ से रोने लगे मैंने तो ऐसा सोचा था कैसे घर को सजाओंगा ऐसे घर को सजाओंगा यह थोड़ा रीकंसर्ट करूंगा इतने मैंने चीजे एकटी प्ली हुई जितने में एक आद्मी आया बुला के सेड़ जी रो क्यों रहे यो क्या बात है अरे मेरा घर चलता है रों नहीं तो क्या करूं बुले रोने की कोई बात नहीं है आपका बेटा है जिसे आप नालाइक नालाइक कहते तो जो शेर रहरा है तो बोले उसने क्या किया उसने आख लगा नी किया कि नहीं नहीं आज किया था कि सुबह उसने आपके इस घर का की सवदा गर्द यह दर्ट गर आपका नहीं जलते वब जलते हैं वैंसे आपसे देखने लगें मेरा तो कशकिए भाइप से बादर की आप देखने लागें मेरा तो इसलिए मैं तो निश्चिंत हूं यह तो मेरे लड़के तो मेरा है थी बोले हाँ बेचा था लेकिन बाद में क्या हुआ कि दूगंटे बाद को सौदा कैंसी लो गया था इसलिए घर आपा है पुरे मेरा घर चलता है मेरा घर चलता है फिर रोने लगे और पहले रो रहे थी फिर असने लगे यह मेरा नहीं है मुश्क्राद लगे फिर थोड़ी दिर भी फिर रो रहे थी जिद्धे आप क्या रहे हैं कि मेरा घर जल रहा है क्या कि पूले क्या है कि आप इस लड़के ने बेचा था वो सौदा पहले तो कैंसील हो गया लेकिन बहुत और उसमें एडवांस ले लिया था इसलिए उसमें सामने बात पती है जो सौधा है पक्का है तो माफ सीत हो गई है इसलिकल परकर की जूदcem है औरhof ardhos दीवे璃। अशरो चलो कोई बात नum तो यह सही होता है, मेरा है, नुक्सम रुज़ता है, ओहुँ, बहुत पीड़ा है, मेरा नहीं है, चलता है संसार में, क्या है, यह माया है, थोड़ी दिल में, अरे यह मेरा है, वो छूड़ता है, बहुत पीड़ा होता है, मेरा नहीं है, यह तो जगत का काम है, यह क्या है, यिये मेरा है नहीं हैं मेरा नहीं है मेरा है मेरा नहीं है इस चक्र मेले हम ब्राइब करते हैं जैसे ही उसको अपने पकड़ करके अपने अंदर लगा दिया वह दुख देने वाना हो जाते है और जैसे ही यह आया कि भाव आया कि त्रेम में दे जावाई सुगन में दिन पुष्टी वर्दरम उन्हारे बंदनात उत्यों मुख्षिय महां बता कि मेरा जीवत मेरा मेरा करते करते बंदनों से मुख्ष हो क्योंकि बंदन और किसी ने डाले है या नहीं डाला है या आमने ओड़े है शिव की तरह मालाएं गले में उन्होंने डाली है या जगत ने अपने अपने बादाएं उन्हें दीए शर्व रूप में अब गले में सर्वों की माला है तो आपके जीवन में आ गए है और अब सर्व आ गए है तो थोड़ा थोड़ा जहर जरूर देंदे ये भी बात कंपर मैं अब उपाय एक ही है हमारे अंदर हम उस गंगा जल का सिंचन करते रहे जिससे हम विश्व की दग्वता से दुखी नहीं हो हम अपने मन का सिंचन निरंदर निरंदर करते रहे के मेरे जीवन का लक्षिय है सुगन्विक पुष्टी वर्दर बंदनाद प्रत्योर मुक्षि मा मरताथ में अम्रत की और याजा करना जो गरे में बंदन डाले हुए है वे कब कब नहीं हो जाए तो अभी में अपनी सक्ती से उन्हें उतारने में समर्थ वर्ष्ट बंदन कितने हैं दीन तरह के तो बंदन हैं दन से जुड़ी हुई बात संदान परिवार से जुड़ी हुई बात और तीसरी स्वास्पे जुड़ी हुई ये तीन बंदन ही है ना इसके लावा तो और कोई बंदन नहीं है जितने बंदन हाथ बिराओगे या तो आपकी जुड़ी प्रॉब्लम है दन से रिलेटेड होगी संदान या परिवार से रिलेटेड होगी या आपके स्वास्पे रिलेटेड होगी ज्यादा का समय है हम इन तीन प्रकार की चिंताओं पे गरस्त रहते हैं जिसके बारे में हमारे सास्त्रों ने कहा है कि पहला सुख निरोगी काया दूसरा सुख घर में माया माया ते जाँत ही होगी आर unlocked की देती है मिया है तरी तो this is my husband this is my son यह मेरा बेटा है इससे मैने जनन दियारे औस तेरा बेटा है junior दिन्त मेरा चौन्self करता ए और कोई दूसरा कैसे जनल देगा यह मेरा बेटा है यह मेरा बेटा है यह jakecome को यह माया है पर इस माया में आनन्द आता है माया नहीं हो तो हम क्यों घर बनाए क्यों शादिया करे क्यों भईवा में बद्दी करे ये थोड़ा माया जाल बना रहता है तो अच्छा लगता है थोड़ा टेंट लगता है तो अच्छा लगता है लगता है कि हम सुरक्षित है तो पहला सुख विरोगी काया दूजा सुख घर में माया तीजा सुख पुलवन्ती नारी चौता सुख पुत्र हो आज्यागारी पुत्र मतलब संतान पुत्र हो या पुत्री पांच वा सुख स्वदेश में वाता कि जो काम हो जौब हो खुद के देश में हो मैं देखता हूँ कि कोई कहता है कि अमेरिका जाकर चे बहुत ज़्यादा कमा सकते हैं वाहन भी मैंने देखा हूआ है कि वो यह करते हैं जो स्वदेश में सुख है वह सुख कहीं नहीं है इसलिए इसे महान सुखों में का गया पहला सुख निरुगी काया दूजा सुख घर में माया पीजा सुख कुलवन्पी नारी चौता सुख संग्दान और आग्या कारी पांच वासुख सोदेश में वाता ठठा सुख राजे में पाता राजी में पाता को मतलब जो संतार का क्रम चल रहा है उसमें हमारा भी कोई भागी दारी हो दस लोगों से जान पिचान हो दस लोग हमें सम्मान दे हमारी कीर्थी हो लोग कहें कि यस इसने कुछ किया है ये राज्य में पाता राज्य का मतलब ये संतार का राज्य उसमें ये मेरा उपीतर जान जान का है और इस प्रकार की जो इस्तती आती है उसे राज्य में पाता का दे सात्वा सुख जो अल्टिमेट सुख है हो संतोसी जीवन तो तीनों सुख दन, संतान और स्वासा से जुड़ा तब ऐसा करते हैं सात्वे सुख को जो लांट में लोगों ने काए उसको नमबर बन दे देते ठीक है नमबर सात्वा सो कौन सा है संतोसी हो यहीवन है ना इसको नमबर बन दे देते फिर तीन समश्य हैं जी आपकी दन से जुड़ी हुई संतान वरिवार से स्वास से जुड़ी हुई सेकेंड नमबर इसको दे निरोगी काए तीसरा सो किसको दे गर्मे माया को दे या दन को या संतान को दे तीसरा नमबर किसको दे संतान को माया चाहिए या संतान का अनम चाहिए, संतान का अनम चाहिए, तो तीत्रा सुख कर देते हैं, संतान हो, आग्या का अब घर में माया और स्वधेश में वासा, इसमें से कितकों पहले प्रायडी दे, कि रहे तो अपने इस्ठान पर रहे, या प्रदेश में जाकर घर से कोई 1-2-4-4-3-5 किर्मीटने कोई जानता हो, रहता हैं, हैं मती पुर्देश के जाकर के छेने के पास के इंग्रे पिंग्रे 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 बोल रहे ना आपको समझ में आता है ना आप समझ आता है कि बाहर रहें क्या करें वो अनकम अनकम बोलेगे आप उचे क्या गाली दे रहा है क्या कह रहा है वो भी तरह प्रणाम कर रहा है तो कहां रहें स्वधिव में वासा ठीक है कुल्वंजी नारी नारी में आपका जुलाई पार्टनर है समझार हो आपको स्वयोग देने वाला हो उसको क्या नमर दिया आप बहुत स्वार्थी हो गई आपको यह पहला पहला सुख दे दिया है कि में मेरी है ठीक रहें दूद्रा सुख दे दिया है कि वो संतान और पर कुल्वंदी नारी नहीं कुल्वंदा नर्भ नहीं होगा तो स्रेट संतान कहते होगी तो पहला सुख देना पड़ेगा तो कुल्वंदी नारी कुल्वंदा नर्भ देना पड़ेगा नहीं कहना पड़ेगा अभी आप अभिशे करें हो सिवलिंकार जिसमें सिव और सक्ति समन्वित है शिव सक्ति के उपर इस्थावित है लेकिन शक्ति का पूरा-पूरा सयोग है संयोग है तो मोस्ट इंपॉर्टेंट धिंग है संतोष के साथ साथ माया तो अपने आप आजाएगी माया नहीं आएगी तो भी हम रूकर सुक्त हागचे भी रह लेंगे लिकिन आपस में जो कहते हैं कॉंपेटिबिलिटी होनी चाहिए अखिर को यसा वन येर टू येर का तो मर्या समग्ध होता नहीं है अठारा साल पर अवसीछ वाला नहीं होना चाहिए जीवन में भी जैसा शक्ति को पार्टर मिला शीह जैसा कि कहता है समाधी में रहता है लेकिन क्या वो श्लोप बोला था था मनों विरोध भूद भूतिरभूद क्या है वो धराद हरेंद्र हकर श्रमंगला कलम करा कदम मंजरी रश्क्रवा मादूरी विजम्री मदूर ताला कि शिव आपको ग्रेट हो मान हो मैं तो आपको लिंग्स मत हूंगा कि आप इत्व महुरे हो जो कदम मग व्रक्ष्की मंजरी के पराद्पड़ों का रता सुद्वत कर ले हैं वहीं बहुरा वहीं बहुरा ऐसा आपको ब्रह्मन करता हो नदर नहीं आएगा घूम पिर करके कह होजाता है तो ऐसे ही जीवन में मैं ग्रेट जीवन में जी संयोग हो तो अपने आप संतोर्च आंप अहे माया भी अपने आप आजाती है माबाप लड़ते हैं न तो संतान लड़ना सिखती है और जहां मादा पिता में प्रेम होता है वहाँ संतान अपने आप आखिया कारी हो जाती है फिर कहने की जुट ने इक बेटा मैंने तेरे उपर इतना कर्टा किया तु मेरा कहना माणना դु मेरा कहना मानना कहने की जुल्थ नहीं है तू मेरा गुडा में क्लिवा कidée सारा बच्ना कहने का अशिकत नहीं यह जिस अधिन प्रेव होता है संतोष होता है वहाँ सारे सुख माया, मिरुगी, काया, राज्यब, बासा सब अपने आप आजा जाए अपने आप माया आजाती गर्मे लक्षमी अपने आप आजाती क्योंकि संदोश है तब अप राप्त लक्षमी प्राप्टिर्थम राप्त लक्षमी चिर्काल शर्राक शर्दा तो क्या मेरा मेरा करना है क्या करना है क्योंकि आपका मन है ना यह तो बड़ा शिव के समान है वह तो यह कहता है मन बहुत ही बिचारा भोला है सीधा है इस पर हमने इतने सिर्ग आवरण डाल दिये कि अपना भुलापत भूल गया है मन है उमारा शिव शिव ऐसा बोला है गनपती की चता जानते हैं कि शिव ने मस्तकार दिया था पारुटी ने कहते हैं मेल से अपने मेल से गणिश को बनाया उनको चोकिदारी करने कार शिव आये और देखा ये कौन है शिव को जाने नहीं दिया तो शिव तो इतना बोला है कि वह एक ख्षण के लिए भी सक्ति से भिलग नहीं रहना जाज़ा है ये जो हमारा सिवलिन की पृतिकात्मक साथना है पूजा है कि यह शिव सक्ति से प्रथक रह रही दखता है उसके मार्च में कोई भी बादा आजाती है तो वहाँ उसे समाथ कर देता है सिर्फ धर्ट से अलग कर देता है क्या हुआ के रावन देख ग्राश्पर शियो और पार्मती का विवाब पार्मती ने कहा कि अच्छा घर तो बनाओ अब हमारे शिर्फ तो कुछ काम करते नहीं और दिया रावन देख गर बना दिया गर बना दिया का भी अब ग्रेब्रवेश करना है रहते ते के लास परोट में खंद्राओं में शक्ति की दुखी हो गई कि माराज इतने खंद्राओं में कैसे जीवन कटेगा घर तो होना चाहिए घर बना दिया पंद्र थे रावन को का कर भई तुम बंडित हो ब्रामण हो ग्रेब्रवेश करा दो रावन का ग्रेब्रवेश की मिनत आप्रवेश करने ही तक तुम ग्रेब्रवेश का पूजर भगवाद कीम ने प्रवेश करिया बोला पंदकी दक्षिणा रावन उसने का प्रभू आप तो ऑगर दानी हो देते हो यह पूरा घर ही हो जेते हैं अब घर में फार्वेश कर लिया अब तो यहां रहेंगे अब इसी मैं घर को मैं उठा कर दी ले जा सिकता हूं तो शीव और पार्वति सदेव और सदेव मेरे साथ रहेंगे सदाव सुख में रोगा सब लक्ष्मी चिन काहां तक मेरे पास करना चता सेघी है फिर कहते हैं कि ले जाने लगा तो इंद्रानी दीवताओं को माया खुरी कभी बड़ी जिस्से की वाँ हो जाए शीव बड़ा बोला है शीव को कोई छलकपड नहीं है वह आपने बार-बार कथा पढ़ी होगी तो ऐसा कि इंद्र का आशन डोलने लगा और उसने तपश्या कर ली और इंद्र का आशन डोलने लगा इंद्र को भए आगे लगा और उसने तपश्या भंग करने के लिए उसको बेजा विश्वामित्र के पाद इसको बेजा उसका सबया जो अड़ मोलें जिस अंदर ग्र εκति भाइसे तरह करता है उसके जीवन में भये का कोई स्थान नहीं रहता है इस यू उसे कभी लगे यह नहीं कि मेरा आसन डोल रहा है तो मुझे प्रभाब अव्ष्षित राम्तों का तब किया है स्राथ ना की यह तो इसका फल होगे अविश्चिता चुरा अब मारे भगवान शिव थो ऐसे बूले कि बत्मा सुने प्राटना की बगवान जीव को को पुल दो बाशन में आतर। स्रश्ष्री का कम दोशन से... कर लिए तो दीवर्थितिका क्रमुत्म है... में इस्रश्ष्री का क्म क्रमुत्म है, जीवन है, तो मृत्विस्टियों आयगा या जीवन का... पुंदरेकी जर०। इसलिटने का तुम मूला कि आदमी को रगता है कि मैं मेरी बादाओं को बश्म कर दूँ तुम्हें संसान चक्रवर्ट्टी हो जाओंगा यह वर्दान महांका अब बगवान बोले ना तो क्या मालूम है कि यह वर्दान बश्मा सुर्प का ततास्तू ततास्तू कि धभाव कि भश्माष्ण की बुद्धी खराब हो जाई जाएगी वहुं में अजमने लगजाए चेल को सिव ने जो वह वधान दिया है यह और ठैसे जिए धिया है यह और को जिखने ही रहे है यह वह. अब प्रभु थे उन्हों को वर्दान ने दिया जो दे दिया अब आगे आगे श्रीव और पीचे-पीचे बश्वाकुन जौर रहे हैं तीनों लोगों का ब्रह्मन कर रहे हैं यह तो कहते हैं सच्छी बचाने के लिए विश्णु क्या आए माया सुरूप आए और का अधर क चेक करता है यह सिंव का वर्दान मगेरा कुछ नहीं होता है तेलको विश्वाद निता करें वो त्रष्टी के रचित हैं उन्होंने जो वर्दान दिया है आश्रीवात दिया वह कभी निस्पर जाई नहीं करता है और अपनी तपश्यार बसमा सुनने के लिए खुदी बर्ष्णू बे अरे हमारे शीव तो इतने बोले हैं विश्णू के प्रिय है जो विश्णू ने राम का अवतार लिया तो बोला कि मैं हनुमान बन करके राम के पास रहूँ कौई बोले आप कियो वह हो आप सेवक मन करके कहते रहोएं बोले मैं प्रेव करता हूं विश्णू से प्रेयम करता हूँ, आराथ में मानता हूँ, क्योंकि वो जगत का सिस्टम चला रहे है, इसलिए मुझे सेवक बंकर के, हनुमान बंकर के जरब लिने में भी, किसी प्रकार का कोई ऐसा विचार नहीं है, मैं हनुमान मुरू इसलिए हनुमान को रुद्रा अफ्तार कहा जाता ह एगो उरुद्र अफ्तियो नास्ति, ओगणानी अचिव, त्रेयम्भ वेजा महें सुगन्यनी मुष्टी वर्धनम, मुरुवारु पंधनात, मुर्त्योर्मुक्षियमामता ऐसी हमारी जीवन याद का हो, कि हम सुगन्दित हों, पुस्टी वर्धन, लेकिन हम फूर्ध दो-तीन बात के बारे मिच्चार ये करते रहते हैं कि मेरी तो उम्र नहीं रही, मुझते योगो नहीं सकेगा, मैं करूँगा तो क्या कहेंगे ये लोग, तो हम जान कुछ करके भूत्यू की और बढ़ते हैं, अभी आज कर आपने सुनाओं को हार्ट अटेक ज्यादा आता है, ब्लड प्रेशर बढ़ गया हार्ट अगया तो नेसल हार्ट इस्ट्यूट है, दिली का, उस सल्थां में साइंटिस्ट वगरा जो हैं, उन्होंने का क ये अभी 10-20 साल, 25 साल में ऐसा क्यों हो गया कि लोगों को ब्लड प्रेशर बहुत बढ़ने लगा है, मालूम तो बढ़ते हैं कि आखिक इसका कारण क्या है, और फिर उन्होंने डाटा निकाला, तो ये निकाला कि सोंग आखिक, सुबह, चार्ट से छे के बीच में, ज्यादा के लोगों को हार्ड अटेक आता है, उन्हों का इस तो बड़ी विचित्र बात हो गई है, कि इन लोगों को मंडे को मौर्णिंग को ही क्यों हार्ट जखेगा है, तो निसकर्ट ये निकला उन्हों जिनका भी सर्वे किया था, हजार लोगों का बनाए, कितने लोग नौकरी में को किस प्रकार की नौकरी करते हैं, क्या उनका दिन्चरिया है, करीब करीब सबी लोगों की दिन्चरिया एक जैसे निकली, आए, नौकरी गए, खाना खाया, परिवार के साथ उसे बैठे, जो भी करना है, लेकिन क्या होता है, कि दो दिन फुट्टी में आते हैं, कि आपके याँ सेटरेडे, दूसरा चौता मिस्ता होगा, बाकी दिके सेटरेडे, संडे फुट्टी रहती है, सेटरेडे को वो आदमी घबराना सो, कि मुझे मंदे को काम पर जाना है मुझे मंदे को काम पर जाना है मुझे मंदे को काम पर जाना है संडे आते आते संडे होते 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 उसकी वह घबराण बढ़ती जाती है अंदर ये तर अंदर ये तर बढ़ती जाती है और मंडे मॉर्निंग जाना को सुबेर दस बजे है आट बजे है लेकिन वर्प अंदर विस्पोर हो जाए तो ज्यादर कर हार्ट अटेक्ट यह तो साइंटिफिक डाटा उनने निकाले हचारों लोगों का स्टेटी करके निकाले उस बिमारी का नाम दिया है मंडे ज्यूज म मिला कि मिला ररे लिकिन कि अग्याद का डर लगता है काम है कैसा निकले का प्रेशेट प्रेश्र प्रेश्र फ्रेश्र सब्सक्राइब तो हम जो संडे को नहीं करते हैं उन्हें कि मृटे को आदम पहले जाए है linear जाना चाहिए के चलो एक वीग बीटा संदी को खूब रेस्ट कर लिया अब ख्या दिन पास दिन खूब अच्छे से काम बढ़ता है वह मत्ती का भाव समाव कुपता जाए क्योंकि हम मुख्ष की और नहीं बढ़ रहे हैं हम चिंताओं के साथ साथ वाट विल हैपन ऑन मंडे क्या होगा मंडे को क्या होगा साथ पांसो काम में उफ़र आकर के पड़ जाएंगे यह काम मुझे निप्टाने पड़े काम जो आप करते आ रहे हो वही करना है लेकिन एक जो अग्य आपको अंदरी अंदर आपका प्रेसर इस प्रकार से बढ़ा रिष्णा है कि सैंद मिचले मन को करना है उसाथ को ही करना है तो सब्सक्राइब कहते हैं कि इस मन में यह शीव को स्थाफिश करना है जो शंतोर्शी है बोला बाला है जो आएगा देखा जाएगा हम शक्तित इस युक्त होकर क्रिया आप इस वाव के साथ आप यह लक्षे रखेंगे कि सुगनिर्यम पुष्ची वर्द्रण कैसे मेरे अंदर उर्दबाद की क्रिया हो मेरे अंदर सक्षी का ऐसा संत्रण हो कि मैं शंतोर्श के साथ आनद के साथ जिवन में रहूं और सुगनिर्यम क्या उता है कि जो मनिष्ची के सरीर्ट की जो गंद होती है वह बहुत प्रभावी होती है आप अस्पताल में चले जाना आप तुछ महां की गंद में आपको अलग वातामण में आपको लगेगा क्या है दाद्राइघ कि जो बास होती है वह अलग तरकी होती है लेकिन अक मरीज की जो बास होती है वह अलग तरकी ऐसा रेका और जो स्वस्त होता है उसके शरीर्ट से एक अलग प्रकार की गंद निकलती है तो महामुष्टिंचे मंत्र है वो अभिशे धन जो करने जा रहे हैं वह त्रेम्बग यजा महे सुगन्य निंपुष्टी बदन पुष्टता हो और अभिशे किस से करते हैं किन किन से करते हैं दूद, दही, गी पुरी शक्र डाल देते हैं जल्दो इसलिए डालते हैं कि वह परिणाम में बढ़ जाए परिमान बढ़ जाए एनफ हो जाए एसेंशेल जीचे हैं जो जिन्दगी में शिवका पीशे करें जो चिक्राइं देने वाले हैं उनसे करें घी, दूद, और दही ये जिसको कहते हैं न सुगंद देने वाले हैं उनसे हम शिवका अभिशेव कर चाएं कि हम इस प्रकार से अभिशेव करें मिलनकर सतत सतत जलदाना चाए भून-भून करके मतली दार के उनमें गिरती रहे हमारे जीवन में भी आत्म अभिशेव सतत और सतत होता जाता यही अभिशेव की क्रिया यही संसी पास की क्रिया हर्म संपन करेंगे साइकाल में लेकिन उसके पहले में ये बात और बताना चाहता हूँ कि आप मिस्टेक का हो रहेंगे बतार दो है आले पानी पाइटा वह बहुत परिशान हो ले आप सद्मदेव की सद्मदेव की सद्मदेव की ओ वहाए हाए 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 गटना है में मैं निकल काना में 25 साल हो गए लोगों से मिलता आ रहा हूँ 25 साल पहले यहाँ मरगंटक में जीवित किया पर्देश में पती पत्नी रहते थे अब जैसा कि रिवाज होता है कि लड़के की माँ थोड़े दिन के लिए रहने गई रहने गई थास गई दस पंदरा बीज दिन रही बोला बेटी तुम बहुत समझदार हो बहुत अच्छे से घर संभाल रही हो मैं तो बहुत खुश हूँ तो पता नहीं क्यों फुरे दिन पेले बेटे का फोन आया था कि ममी आप थोड़े दिन हमारे पास आकड़के रहो आपकी बहुत है जो बहुत अच्छी है लेकिन थोड़ा फिजूल घर्ची कर देती है तो आप थोड़े दिन आकड़के रहो इसको थोड़ा ट्रेनिंग के दे अब इतना ही कहा कि बेटेने पता नहीं क्यों ऐसा बेटा से गर को अच्छी से समाच रही है सब तो बहने देखा है महीने बसे मैं रह रही हूं तो तो बहुत ही विजूल ख़चीर लेकर पता नहीं बेटे के मंद में क्या आया जो किस हिसाब से कह दिया था चलो कोई बात नहीं, छोड़ो बेटे रैसे ही कह दिया होगा, बार ये विश्का भी बोर दिया, पत्नी नाराज पती से, सास गर में, दो चार दिन रस्तिन कब चो, हाहू, नानू, नानू, अन्बन, रस्त मास्तिन हुए एक, चली गई सास, सास गई और दूसरे दिन घर में माँ शंग्णा, मैं फिजूर खर थी, मैं घर को नहीं सबास सकती, तुम्हारी माँ आ करके मुझे ट्रेडिंग देगे, मैं पुरुक्षणा नहीं हूँ, घर में पुरुक्षणा नारी, उपुरुद्धी नारी और माँ मेरा कहने का मत भी यह नहीं था, मां को भी पुछ करना था, इसलिए ऐसे कह दिया, के फुरुद्धा, के नहीं, तुमने कहा तो कहा ही कहते है, कोई बात होती, हर दो मेंजे में, अब वो क्या एक बात, तुका है इस किताब में, नोट होती, कोई पती-पती में किसी बात प कि अपनी मा को बतायाता, मैं तो तुमारे लायत इस गर के लायत हो नहीं, नोट करकर, 25 साल हो गए, सादी की मुक्या बते है, सिल्वर जिबली हो गई, लेकिन जैसे कोई जगड़ा होता है, सिकाइट की किताब में जैसे वो दर्द हो जाता है, फट फट पुराना रजिस् अपर को किसने समबल आए, मेरे बच्चे एक, तुमारे में बच्चे एक नहीं है, विचरी साल उपर चली की लिए, लिके, 25 साल से वो की वो सिकाइट की जिलाब में से कोई बात होई, फिल पुराना रेजिस्टर निकाला, ये देखे, आज अपरे, 9 अपरे, प्रतीक बात है, ज्यादे तो लोग ऐसा ही करते हैं, जो जगड़ा होता है, जो जगड़े की बात होती है, विश्प होते हैं, उसको संजों-संजों करके रखते हैं, कोई बात होती है, वो जगड़े का रेजिस्टर निकाल करते हैं, देखो तुमने 15 साल केले मुझे ये कहा था, 15 साल केले में तुम्हारे घर आया था, तुमने मुझे चाय का नहीं पूछे, अरे पंद्रा वस बीट गए है, उस बात को घुलादो, लेकिन हम, जो कटऊलों को होते हैं, उन्हें संजों-संजों करके रखते हैं, क्या रखना चाहिए, विश्प संजों करके रखना चाहिए, वनो आज-जों क्या बात है, पहुत है ? हो तो हमसे क्यों संल्ठ हो गर करके रखा हुआ है जहर को 15 साल पहले कोई घटा हो गई 15 साल पहले को गटा होगई तुमने मेरे 3 नज्चर तहा तुमने ऐषा कि और अथी पत्ति संब्थ में और चाहिए ltisたい वोर चाहिए नोकी के संब्थ में हो कि हमारा जीवन तो फगंदिनि पुर्चि वर्चनम और आप बंदन आप पुर्चन यो बंदने वर्ण भाई वर्ण मन भाई वर्ण मन भाई वर्ण फटाते जाएं तब हमें मुट्टि का अनन्द मिल सकेगा बंदन आते भी रहेंगे यह जो अफिशेख है यही उस आनंद की यात्रा के लिए अफिशेख है कि हमारे जीवन में रसधार निरंतर निरंतर रवाईत होती रहे और जीवन का जहर समाप्त होता रहे इसलिए अंदू रधाईघी से जो रस्वाइन करने वाले हैं उन तत्मासे हे शिव आपका विशेख करते हैं यह मेरे शिव मैं अपना आत्मा विशेख करता हूं कि जिससे मेरे जीवन की विकार समाप को मेरे जीवन का विश्चमा को नहीं आएगा आपके जीवन में दूद दही और भी आपके जीवन में अठाद स्निक्दिता नहीं आएगी आपके जीवन में रस्युक्त नहीं भाव नहीं आएगा फूख जाएगा और यह जीवन बहुत अमुल्य है इसे तो रसासित ही रखना है इसका तो निरंकर और निरंकर छिंजन ही करना है और यह भाव छोड़ दीजिए कि काश मैंने उस्तों में वो कर लिया होता है कोई बात नहीं है उस भीश को अटा दीजिए उस महामर्चिंचे भाव को गहन करना है कि हम निरोगी रहे आलोगिया हमारा सबसे बेस्ट फ्रेंड होकर हमारे जीवन में सदेव और सदेव इस्ता प्राप रहे तो वर्स की आयू और विमारी से उत्तों तुवाई क्या का आयू जैसी इस्वर ने प्लाद कियों मिले लेकिन आलोगी के साथ है सुकत हमारे सरीर से सुबंत निकले हमारे मंद से कुष्चता का भाव निकुले के वं अभिषेह करेंगे और कौन को नपकौन अभिषेह करेगा है वईयूझ कि वेरी कुद का खुटकर या विशेख होगा कोई असा नहीं है कि पूरे खांदान का विशेख एक साथ होगा सब का मन सेपरेट है सब सेपरेट है कि तभी प्राप्त होगी क्या एक कावत है क्या जिन्दगी एक बार मिलती है मजे से जी हो यह आपको क्या का गया है जिन्दगी ना मिलेगी दुबारा है ना जिन्दगी एक बार ही मिलती है यह एक ही जीवन मिला है गड़क लिखाए मरत्यू के बार मिलती है जिन्दगी तो हमें रोज-्रोज इश्वर् स्कडान कर रहे इस विश्वर्य जीना है तो फुल करके जीना है इश्वर्य रोज हर्द साथ के साथ आनब प्रदान करता है उस मर्थ्यों के बारे में विचार नहीं करना है जो किवर एक बार आएगी और जब आएगी तो हमें मालूम भी पड़ेगा तो उसके बारे में क्यों विचार किया जाए विचार करना है तो जिन्दगी के बारे में विचार करना है जो इश्व हमें कल भी इसने प्रदान की ती आज भी प्रदान कर रहा है आगा भी प्रदान करेगा उस जिन्दगी कान लेना उसमें रस्वधार प्रवाइद करनी है तो यह बार भुला दीजिए कि जिन्दगी एक बार मिलती है जिन्दगी तो हर चर्ण मिल रही है अब उसमें भी शिकटा कर रहे हैं या अम्रत इकटा करेंगे तो वह अम्रत आपके सहसंदल कमल में पहुंचेगा और आप सुगंदित पुष्टी वर्दन होंगे मृत्यों और मुक्षि माह मृतार आप मृत्यू से अम्रत्यू की और याद्रा करेंगे मार्ट खुला दा हर मृत्य के सामड़े मार्ट खुला दा अब सौंप दिया सब बाहर तुमारे हाथों में तो गुरु भी उसका ही बाहर उचाते हैं जो स्वयम सक्ति से संपर्ण होना चाहता है मुझे भवसागर पार उतारो उतारो मैं आपको आज खुल करके पूछ सकते हैं गुरु का काम है आपको पार दगाना चलो आपने बार बार यह गायना है तो आप ये तो उसमें परिश्रम करना पड़ेगा। उसमें श्रम लगेगा। पार्टे जरूद करना देंगे। पलपल जीवन का अनर लेना है, तोड़ा शर्ट रहेंगे। क्या निर्णे लिया है। तैयर कर। भक्का। चलो। तो सत्थी के प्रवाद के लिए थोड़ा परिश्रम करना पड़ेगा। घर में पानी की टंकी लगी लिए तुम्हारे। लगी लिए। तो पानी की टंकी में उपर सिर्फ पानी नीचे आता है। और नीचे से पानी उपर वेजना होता है तो मोटर लगानी परती नहीं नहीं। उपर सिर्फ में आप गय जाता है। तो नीचे से उपर वेजने के लिए सिदा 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 है। कि बहुत कोई और स्वावर एक और स्वावर आदा और स्वावर की मोटर लगानी परती है। नीची पूरा परिष्रम करना पढ़ेंगा तब जाकर कि आपसे पूरे बहर परिवान आपके सारे कमवामें में जल्दा भी आएगा जमाप प्रैसर के साथ आपसको ऊपर intervalsौड़ने है इस देनक्यू द्न्यू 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 धिन कि होगे तीन बातें बोलनी हैं ये मेरे बसका नहीं है ये काम करने की मेरी उम्र नहीं है और मैं ऐसे जैसे कर सकता हूँ अब ये तीन बातों को आज सिवरात्री में बुला दूँ उम्र आपके आरे नहीं आएगी मैं आज आपको मामुर्दिजय दिक्षा बिलान करूँगा और पहले हम अभिशे करेंगे फिर दिक्षा करेंगे देखो ना भगवान सिवर्दिय अभिशे की तैरी पूरी कर दी आपको बार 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 आशिरवाद खुश रहो खुश रहो